इनसान को जिन्दा रहने के लिए दो वक्त की रोटी चाहिए अपने पेट को पालने के लिए लोग दिन रात कड्डी मेहनत करते हैं मगर इस दुनिया में एक ऐसी महिला भी है जो पिछले कई दशकों से बिना अंखाय जिन्दा है यह पढ़कर भले ही आपको हैरानी होगी लेकिन यह बिल्कुल सच है हम बात कर रहे हैं 75 साल की सरस्वती बाई की सरस्वती बाई पिछले 60 सालों से बिना अनाच खाय जिन्दा है जो किसी चमतकार से कम नहीं है मद्यप्रदेश के धामनोद में रहने वाली 45 साल की बुजर्द सरस्वती बाई की कहानी सुनके हर कोई हैरान है क्योंकि उन्होंने पिछले 60 साल से अन का एक दाना भी नहीं खाया है बिना अन खाय बस चाय और पानी के दम पर न सिर्फ वो आज तक जिन्दा है बल्कि बगेर खाय वो खेत में घंटों अपना पसीना भी बहाती थी आपको जानकर हैरानी होगी कि इसी हालत में और बहुत कम उम्र में वो पांच बच्चों की मां भी बनी सरस्वती बाई की शादी द्वार का प्रसाद पाटीदार से हो गई थी और वो कम उम्र में ही मां भी बन गी पहली डिलिवरी में उन्होंने एक लड़की को जन दिया और मां बनते ही उनकी तबियत खराब हो गई सरस्वती बाई को टाइप हाइड हो गया था जिसके चलते उनकी आनते सिक उड़ गई और वो जो भी खाती थी उन्हें उल्टी हो जाती थी हाला कि इलाज कराने की बज़य से कुछ समय बाद उनकी तबियत तो ठीक हो गई लेकिन उन्हें अनसे नफरत सी हो गई बीमारी से ठीक होने के बाद सरस्वती बाई को कुछ भी खाने का मन नहीं करता था और जब भी वो कुछ खाने की कोशिश करती उन्हें उल्टी हो जाती